हाई एब्रिवान वेलकम तो स्किल्शॉट तोड़े वेया डूइंग सेलेक्शन वीडियो जो आपके फ्यूचर में बहुत कामाएगा विया हमारा सालरी शीट है जिसमें नेम स्टेट सिर्थी सालरी सारा डिटेल्स दिया हुआ है आज हम लोग कीबोर्ट का यूज के थ्रू सिलेक्ट करेंगे टेटा को और कैसे हम डेटा सिलेक्ट करते हैं हम जानेंगे Since मैंने previous class में भी आपको बताया था कि आप shift और down arrow के through कैसे data सेलेक्ट कर सकते हैं लेकिन यह पूर्ट time गर्यूम है अगर आप देखो मैं shift और down arrow प्रेस कर रही है तो it's taking me few seconds time लग रहा है इसमें अगर मैं को quickly कुछ करना है तो मैं क्या करूंगी सपोस करो यह जो मेरा salary sheet है यह जो table है यह मैं को क्या करना है मैं को यह select करना है तो मैं क्या करूंगी ctrl shift down arrow within one second से भी कम two second से भी कम का time लगा होगा यह करने में तो अपने एक सकते हो ctrl press करे फिर shift प्रेस कीजिए फिर down arrow तीनु को एक साथ प्रेस करना है ओके so ctrl shift down arrow so this is used to quickly move to the last cell of your table आप पूरा select कर सकते हो last cell of your table तक आप move कर सकते हो तो यह हमारा एक trick था ctrl shift down arrow का अब सपोस करो यह data हम थोड़ा analyze करते है तो हम देखते है कि हावडा का जो spelling है वो सही नहीं आ रहा है तो हम इसको कैसे edit कर सकते है without using mouse mouse से तो हम लोग को double click करके हम अंदर आ सकते है that we know but without using mouse हम कैसे इसको click कर अंदर इसके cell के अंदर जा सकते है हम लोग क्या करेंगे F2 यूज करेंगे F2 जब हम लोग प्रेस करते हैं तो यह cell के अंदर हमारा cursor का link आने लगते है फिर हम लोग backspace देंगे backspace देने के बाद जो spelling सही है वो हम लोग type करेंगे और enter प्रेस करेंगे ठीक है अब जैसे यह spelling सही है मैंने ऐसे F2 प्रेस किया और गलती से कोई entry कर दी लेकिन मैं को यह entry को क्या करना है cancel करना है तो मैं क्या करूँगे escape प्रेस कर दूँगे तो वो entry cancel हो जाएगे ठीक है तो हम वापस से use करते है जैसे suppose करो मैंने यहाँ पर spelling correct किया था तो मैंने F2 प्रेस किया जैसे क्या हुआ हमारा जो cell के अंदर cursor चला गया फिर हम लोग जो भी करना है किये जो changes करना है we made it then we can press enter अब इसमें हम लोग क्या कर सकते है फिर हम लोग अगर F2 कहीं भी use कर रहे गलती से भी अगर हम लोग entry कर रहे है तो हम लोग escape देके इसको cancel कर सकते है तो हमने क्या क्या use सीखा अभी अभी हमने सीखा F2 और escape का use और हम लोग control shift down arrow से select कर सकते है पूरे table को ये भी हमने सीखा अब हम सिखते है tab आप arrow की भी use कर सकते है और tab भी use कर सकते है अभी मैं tab यूज कर रहे हूँ tab हमारा क्या करेगा हमारा tab जो है वो move one cell to the right आप यहां देख सकते हूँ वो excel right में जाएगा अभी मैं tab यूज कर यूज कर यूज अगर यूज करेंगे तो ये excel right में जाएगा ठीक है ओके तो we have used F2, tab, escape, control, shift, down arrow now we will use another trick अगर आपको suppose करो last में जाना है तो control, down arrow आप यूज कर सकते हूँ तो आप कहां जा रहे हूँ last populated cell है table का उसमें चले गए आप अब control वापस अगर आप down arrow यूज करोगे तो एकदम नीचे आप चले जाओगे और control up यूज करोगे तो फिर आपका जो first जो populated आएगा मितलब last section जो आ रहा है उसमें आप चले जाओगे see control down arrow I am pressing it here अगर suppose करो मैं control right arrow प्रेस करती हूँ तो एकदम salary जो मेरा table है उसके last में मैं चले गई फिर control down arrow प्रेस कर रहे हूँ तो ऐसे revolve हो रहा है फिर control left arrow प्रेस कर रहे हूँ फिर up arrow so you can see कि यह जो table है इसमें हम move कर पा रहे है easily ठीक है अब यहां से अगर मैं को control down arrow प्रेस करना तो एकदम मैं last cell में चली जाओँगे excel के फिर control up arrow करके मैं उपर आ जाओँगे ठीक है control up arrow and down arrow we can use अगर आपको last cell यहां से जाना है right hand side से तो control right arrow मैं use कर सकती हो तो यह हमारा कुछ ट्रिक्स है अब एक और चीज़ आप देख सकते हो sheet 2 में अब इसको मैं कैसे select कर सकती हूं अगर मैं shift down arrow करती हूं तो it takes me a more time लग जाता है right बहुत time लग रहा है अगर मैं ऐसे select करती हूं अगर कोई बढ़ा data होता तो बहुत जादा time लगता तो मैं क्या करूंगी अगर मैं shift control down arrow करती हूं तब भी वो जो टेपल का last populated cell है वहां पर वो select कर लेता है पूरा लेकिन यह जो mid वाला हम लोग का gap आ रहा है उसको वो jump करके पूरा select नहीं कर पाता है तो हम लोग एक और शीज यूज कर सकते हैं control shift end तो देख सकते हैं आप पूरा data select हो गया वो जो बीच में gap है वो भी अराम से हम लोग select कर सकते हैं कि यह अपना पूरा select कर लेता है data को लोग क्या ही उसकी है control shift end ओके by this आप selection properly कर सकते हो अगर आपको पूरी sheet select करने है तो आप यहाँ प्रेस कर सकते हो पूरी sheet आपके select हो जाएगी तो आज हमने क्या क्या सीखा एक control shift down arrow सीखा मैं यहाँ गई control shift down arrow किया पूरा table सेलेक्ट हो किया फिर दूसरा हमने सीखा control shift end highlight all your data अब यहाँ अगर मैं गई और यहाँ से मैं सेलेक्की control shift end परी control shift end तो मेरा पूरा data highlight हो किया अब दूसरा चीज मैंने क्या सिखा control arrow अब control अगर मैं right arrow प्रेस करते हो तो एकड़म लास्ट वाला जो cell है right side में मैं वहाँ चली जाती हूँ पिर control left arrow तो यहां मैं cell में आ जाती हूँ तो यह हमने यूज किया अब F2 यूज करके मैं कोई भी चीज को सही कर सकती हूँ या कोई भी changes अगर में को करना है तो मैं इसको simply मैं क्या कर दूंगी escape कर दूंगे तो entry अपने आप क्या हो जाएगा cancel हो जाएगा और tap के मदद से हम क्या कर सकते move कर सकते cell to the right right side में जो cell है उधर जा सकते और left arrow के मदद से हम कर सकते left में जा सकते ठीक है तो hopefully यह video आपको बहुत अच्छा लगा होगा क्योंकि इसमें आपका एक gist निकल के आया है कि आप कैसे कैसे data को select कर सकते हो thank you everyone